हेलो एवरीवन, तो आज हम अपना ऑर्गेनिक chemistry स्टार्ट करने जा रहे हैं। एंड ऑर्गेनिक chemistry का सबसे first chapter that is haloalkane and haloarenes हम स्टार्ट करेंगे। बिफोर स्टार्टिंग द चैप्टर हम इस बारे में जान लेते हैं कि हेलो एल्केन एंड Haloarenes कहते किसे हैं, why haloalkanes and haloarenes are different, है ना। तो आइए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। Haloalkanes क्या होते हैं कि कोई भी एलिफेटिक कंपाउंड, एलिफेटिक कंपाउंड क्या, कोई भी कार्बन हाइड्रोजन की चेन हो गई like C H three, C H two and this is X. आपका एक्स क्या हो सकता है? एक्स कोई भी हैलोजन ग्रुप हो सकता है, फ्लोरीन हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है एंड आयोडीन हो सकता है। अगर एक्स के जगह पे इन चारों में से कोई भी एक प्रेजेंट हो तो ये जो कंपाउंड होता है हम इसे Haloalkanes बोलते हैं। इन्हें हम क्या बोलते हैं? Haloalkanes बोलते हैं। अब आपकी ये कार्बन चेन कितनी भी बड़ी हो सकती है, कितनी भी छोटी हो सकती है, मिनिमम सी एच थ्री एक ग्रुप होना ही चाहिए। सो सी एच थ्री आई या C H three C L, all these are haloalkanes, या हम इन्हें अल्काइल हैलाइड्स भी बोलते हैं, अल्काइल हैलाइड्स भी बोलते हैं। हेंस अगर कहीं किसी बुक में आपको अल्काइल हैलाइड्स लिखा हुआ अगर आ जाए तो उसे परेशान होने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है, समझ रहे हैं। ये हो गई आपकी haloalkane and alkyl halides की बात। अब बात करते हैं Haloarenes किसे बोलते हैं। Haloarenes, देखिए ये जो कंपाउंड है दिस वन, इसे हम एलिफेटिक कंपाउंड बोलते हैं, एलिफेटिक बोलते हैं। एंड अगर बेंजीन रिंग हो, बेंजीन रिंग आपको पता है ऑर्गेनिक chemistry का भगवान बेंजीन, बेंजीन में सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, दो पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ, दो यहाँ एंड दो यहाँ, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। एंड बेंजीन जो होता है वो एरोमेटिक इन नेचर होता है, एरोमेटिक नेचर का होता है और ये काफ़ी स्टेबल, जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं अगर उनमें एरोमेटिक कंपाउंड्स की अगर हम बात करें तो मोस्ट स्टेबल कंपाउंड्स होते हैं एरोमेटिक कंपाउंड्स, है ना। और अगर हम एरोमेटिक कंपाउंड से लाइक बेंजीन से अगर हम किसी हैलोजन को ऐड कर दें या फिर हम डायरेक्ट हैलोजन को ऐड न करके अगर सी एच टू एक्स भी लगा दें तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये दोनों ही एरोमेटिक कंपाउंड्स हैं। अब बात आती है कि aromatic and aliphatic compounds differ क्यों करते हैं तब, क्योंकि दोनों में ही carbon hydrogen and halogen atoms ही हैं, तो इसमें डिफरेंस क्या है? डिफरेंस इस बात की है, इनकी रिएक्टिविटी अलग होती है। जैसे अगर हम बात करें तो इस तरह के बेंजीन से डायरेक्टली अगर कोई हैलोजन ग्रुप अटैच्ड हो लाइक क्लोरीन, तो इसे हम बोलते हैं क्लोरोबेंजीन, इसे हम बोलते हैं क्लोरोबेंजीन। और ये क्लोरोबेंजीन जो है अगर हम इसकी एसएन रिएक्शन कराएं, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, तो ये रिएक्शन नहीं होती है, नो रिएक्शन। अब इसके पीछे रीजन क्या है मैं आपको बताऊंगा, बट बिफोर दैट आप इतना समझें कि अगर हम क्लोरोबेंजीन की रिएक्शन या फिर किसी भी हैलोजन कंपाउंड अगर डायरेक्टली अगर बेंजीन रिंग से अटैच है तो उसमें एसएन रिएक्शन जो न्यूक्लियोफाइल अटैक होता है, जिसमें न्यूक्लियोफाइल का अटैक होता है, वो पॉसिबल नहीं हो पाता। But in case of alkyl halides like C H three C L, methyl chloride हम बोल सकते हैं इसका नाम, कॉमन नेम, तो मिथाइल क्लोराइड की अगर हम एसएन रिएक्शन करा दें किसी भी न्यूक्लियोफाइल से, जैसे मान लीजिए कोई न्यूक्लियोफाइल है तो इसमें ये रिएक्शन होती है। And C H three N U, जैसे कि ये न्यूक्लियोफाइल कोई भी न्यूक्लियोफाइल हो सकता है, ये न्यूक्लियोफाइल ओ एच माइनस हो सकता है, बी आर माइनस हो सकता है, या आयोडीन माइनस हो सकता है, एटसेट्रा, कोई भी हो सकता है। तो ये जो है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करते हैं। अब बात आती है कि क्या सारे aromatic compounds nucleophilic substitution reaction show नहीं करते हैं? ऐसा नहीं है। एक्चुअली ये जो विनाइल हैलाइड है, Let's say this is X. X क्या हो सकता है हमारा? एक्स हो सकता है हमारा फ्लोरीन हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, आयोडीन हो सकता है। इस तरह के हम कंपाउंड्स को विनाइल हेलाइड्स बोलते हैं, विनाइल हेलाइड्स। एक्चुअली इसमें क्या होता है कि इसमें इसके पास लोन पेयर होते हैं, आपको पता होगा हर की किसी के पास तीन लोन पेयर हैं। तो इसमें क्या होता है कि इसमें रेजोनेंस होती है एरोमेटिक कंपाउंड और इसके बीच में, बेंजीन और हैलोजन के बीच में। तो रेजोनेंस के दौरान क्या होता है कि ये जो लोन पेयर है हैलोजन ग्रुप का, वो अपना लोन पेयर डोनेट करता है, एंड जब ये डोनेट करता है तो ये जो डबल बॉन्ड है ये टूट के जाता है लाइक दिस, और इस तरह के कंपाउंड फॉर्म होते हैं। ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड तो सेम रहे, ये डबल बॉन्ड टूटा, देखिए इस ये दोनों लोन पेयर दिया तो ये पहले सिंगल बॉन्ड था, अब डबल बॉन्ड हो गया, और इसे फॉर्मल चार्ज पॉजिटिव आया, पॉजिटिव आया, एंड आई थिंक ये थोड़ी गड़बड़ बन गया, ये स्ट्रक्चर से नहीं, ये स्ट्रक्चर कुछ ये होगा, ये डबल बॉन्ड की पोजीशन डिफरेंट आ गई थी, ये होगा, इसमें फॉर्मल चार्ज पॉजिटिव आया। एंड ये जो डबल बॉन्ड था जब ये टूटा तो कार्बन किस साइड में टूट रहा है, तो इस पर निगेटिव आया। ऐसे ही आगे इसके और भी रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स बनते हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। अब क्या होता है कि अब ये जो लोन पेयर है, एक्चुअली ये माइनस है, बट ये लोन पेयर मतलब एक लोन पेयर तो है ही, तो ये अपना लोन पेयर अगेन डोनेट करेगा यहाँ पर, और अगेन ये डबल बॉन्ड अब यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा, टूट जाएगा। तो ये डबल बॉन्ड ऐसे ही रहा। अब जब ये माइनस जब टूटा बेसिकली ये, तो इधर प्लस आएगा, इधर माइनस आएगा, तो यहाँ पर माइनस आया एंड यहाँ पर प्लस, और ये प्लस माइनस मिलकर एक बॉन्ड बना लेंगे, दैट इज डबल बॉन्ड। अगेन हमारा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर एक और बनेगा। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स को हम डबल हेडेड एरो से शो करते हैं।
अगेन जब हमारा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा नेक्स्ट, तो कुछ इस तरह का बनेगा कि ये तो हमारा पहले से ही है सब, ये डबल बॉन्ड हमारा बना चुका है। अब ये वाला टूटेगा। तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाने का एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर नेगेटिव चार्ज आया तो जितने भी डबल बॉन्ड्स टूटेंगे ना, वो इस तरह से टूटेंगे कि नेगेटिव के दूर नेगेटिव हो। लाइक ये निगेटिव अगर निगेटिव अगर इसी साइड अगर टूटता है और इधर नेगेटिव और इधर पॉजिटिव आता है तो इन दोनों के बीच में रिपल्सन होगा, क्योंकि लोन पेयर्स ज़्यादा होंगे तो एक दूसरे को रिपेल करेंगे, या फिर same charge repel each other, आपको पता है। तो इसीलिए जो ये निगेटिव चार्ज है ये बॉन्ड इधर का टूटता है। ये बॉन्ड इधर का टूटने का मतलब क्या होता है कि ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन इस पाई बॉन्ड के हैं वो दोनों इधर शिफ्ट हो जाते हैं और इस पर पॉजिटिव चार्ज आता है। अब इस पर पॉजिटिव चार्ज आया तो ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव मिला के डबल बॉन्ड बन गया, एंड फिर इसमें नेगेटिव चार्ज आ गया, एंड एक और लास्ट जो हमारा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा इसका, दैट इज दिस। ये हमारा डबल बॉन्ड बन चुका, ये बन चुका, ये हमारा माइनस चार्ज था। अब अगेन क्या होगा कि ये माइनस चार्ज अगेन इधर डोनेट होगा और ये जो डबल बॉन्ड है ये वापस टूट जाएगा हैलोजन में, जहां से आया था वहीं पे वापस चला जाएगा। आप फर्स्टली देख सकते हैं जब लोन पेयर फर्स्टली यहीं से आया था तो लास्ट में इसके पास वापस चला जाएगा। तो यहाँ पर पॉजिटिव आएगा जब लोन पेयर इधर जाएगा तो, क्योंकि दोनों इलेक्ट्रॉन्स इसके साइड जा रहे हैं तो इस पर पॉजिटिव आएगा और ये पॉजिटिव नेगेटिव डबल बॉन्ड बना लेंगे, एंड यहाँ पर अगेन एक्स आ जाएगा, क्योंकि पहले से पॉजिटिव था, एक नेगेटिव आया तो पॉजिटिव नेगेटिव मिलकर न्यूट्रल हो गए। यहाँ तक समझ में आया? अगेन ये देखिए हमने स्टार्ट किया था यहाँ से और इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाते बनाते डबल बॉन्ड की अगर आप देखें तो पोजीशन की शिफ्टिंग हो गई। क्या हुआ, यहाँ पर जस्ट तुरंत लगा हुआ था, यहाँ पे थोड़ा अवे हो गया। बेसिकली ये दोनों इसीलिए रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, ये दोनों सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है, न इनकी एनर्जी का डिफरेंस है न इनकी रिएक्टिविटी का डिफरेंस है, कोई डिफरेंस नहीं है, बोथ आर सेम। बेसिकली आप इस तरह से बेंजीन बनाएं या फिर इस तरह से बनाएं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि बोथ आर रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स, और रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की एनर्जी जो होती है वो सेम होती है। और कभी-कभी हम, कभी-कभी क्या इन जनरल जो हम होते हैं बेंजीन को इस तरह से बना देते हैं, लाइक दिस। ये हो गई हमारी बेंजीन की बात। अब हम बात कर रहे थे एक्चुअली कि ये जो है ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करता क्यों नहीं है, तो उसके पीछे रीजन ये है कि हम जब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसके बना रहे थे तो आप ध्यान से देखें कि इनकी और ये बेंजीन रिंग के बीच में डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ रहा है, और सिंस डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ रहा है ड्यू टू रेजोनेंस, अगर डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ रहा है तो डबल बॉन्ड की स्ट्रेंथ जो होती है वो सिंगल बॉन्ड से ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से हमें काफ़ी ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करनी होती है फॉर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में। न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन क्या होता है, कोई भी आपकी आर एक्स ग्रुप हो, हम आर एक जनरल टर्म मानते हैं, कुछ भी हो सकता है, वो कोई बेंजीन रिंग हो सकती है या फिर सी एस थ्री ग्रुप हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो अगर हम न्यूक्लियोफाइल से अटैक कराएं तो ये बॉन्ड जो है ये, ये टूट जाता है और न्यूक्लियोफाइल और इस आर ग्रुप में नई बॉन्ड फॉर्मेट होती है कुछ इस तरह से, और जो है हमारा एक्स माइनस निकल जाता है। इसके न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन बेसिकली दो तरह के किए जाते हैं, एक एस एन वन, एक एस एन टू, ऑल्दो और भी बहुत सारे हैं, एक एस एन एन जी पी है एंड एस एन ए आर है, and that is of class eleventh. हमारे Class-12 की जो चीज़ें हैं वो हम आज सिर्फ डिस्कस करेंगे। यहाँ तक समझ में आया आपको? तो अब हमें क्या पता चला कि अब जब बॉन्ड टूटना है तो यहाँ पर अगर डबल बॉन्ड होगा तो तोड़ने में ज़्यादा हमें एनर्जी देना होगा। इसीलिए क्या होता है कि यहाँ पर डबल बॉन्ड कैरेक्टर होने की वजह से जो डायरेक्टली अराइल हेलाइड कंपाउंड्स हैं, जिन्हें हम अराइल हेलाइड्स बोलते हैं, एरोमेटिक कंपाउंड से अटैच है तो ये अराइल हेलाइड्स है। अराइल हेलाइड्स जितने भी कंपाउंड्स होते हैं वो एस एन रिएक्शन शो नहीं करते, वो जो एस एन रिएक्शन है वो शो नहीं करते। ये समझ में आया? अब बात करते हैं कि अगर हमारा कोई भी एलिफेटिक हो like C H three C H two C L, अगर हम C H three C H two C L की बात करें, ये इथाइल क्लोराइड है, अगर हम इसकी रिएक्शन OH माइनस के साथ करें, जो कि एक हमारा न्यूक्लियोफाइल है, तो यहाँ पर एस एन टू मैकेनिज्म के साथ एस एन टू मैकेनिज्म के साथ सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होता है, जिसमें C H three C H two O H form होता है एंड जो है सी एल हमारा लिविंग ग्रुप, लिविंग ग्रुप उसे बोलते हैं जो ग्रुप को छोड़ के चला जाए। तो ये हमारा जो है ग्रुप को छोड़ के जा रहा है, तो ये जो सी एल माइनस है हमारा लिविंग ग्रुप हो गया। यहाँ समझ में आया? तो ये डिफरेंस होती है रिएक्टिविटी की। बाकी आपको समझ में आ गया कि Haloalkanes एंड Haloarenes में क्या फ़र्क है। ऑल्दो Haloarenes भी सब्सटीट्यूशन रिएक्शन शो करते हैं, बट अगर हम क्या है, अगर हम बेंजीन रिंग के साथ सी एच टू एक्स जोड़ दें, मतलब जो है हैलोजन है हमारा डायरेक्ट बेंजीन के साथ अटैच ना हो, समझ रहे हैं? ये बेंजीन के साथ अगर डायरेक्टली अटैच नहीं होगा तो बेंजीन के साथ इसका रेजोनेंस नहीं होगा, और अगर रेजोनेंस नहीं होगा तो डबल बॉन्ड कैरेक्टर की पॉसिबिलिटी नहीं है, एंड अगर डबल बॉन्ड नहीं है तो सिंगल बॉन्ड में तो एस एन वन रिएक्शंस होते ही एस एन टू रिएक्शंस। तो इसमें क्या होगा, अगर हम कोई भी न्यूक्लियोफाइल दे दें लाइक ओ एच माइनस या फिर बी आर माइनस ही मान लेते हैं, तो जो हमारा प्रोडक्ट बनेगा वो हमारा होगा C H two B R. अगर हम बी आर की रिएक्टिविटी अगर माने हम, अगर ओ एच माइनस को हम ना डालें, और एक्स माइनस हमारा निकल जाएगा। एक्स माइनस हमारा क्लोरीन हो सकता है, आयोडीन हो सकता है। यहाँ तक चीज़ें समझ में आई? वेरी गुड। अब आइए आगे चलते हैं। ये तो हो गया हमारा इंट्रोडक्टरी कि आखिर Haloalkanes एंड Haloarenes में फ़र्क क्या होता है। हमें पता चला कि Haloalkanes जो होते हैं एलिफेटिक कंपाउंड्स होते हैं और एरोमेटिक कंपाउंड्स जो Haloarenes होते हैं वो एरोमेटिक कंपाउंड्स बेसिकली होते हैं। रिएक्टिविटी हमने भी चेक की कि अगर हम अराइल हेलाइड्स की बात करें तो वो एस एन रिएक्शन के थ्रू जो है वो अनरिएक्टिव होता है बेसिकली। एंड अगर हम एलिफेटिक कंपाउंड की बात करें like chloromethyl, sorry methyl chloride, ethyl chloride या फिर कोई और एलिफेटिक हैलोजन ग्रुप, तो वो जो है एस एन रिएक्शन शो करते हैं। तो अगर हम अब आगे बढ़ें तो NCERT के थ्रू अगर हम चले तो हमारा फर्स्ट जो है क्लासिफिकेशन है। Classification on the basis of number of halogen atoms.
तो आइए क्लासिफिकेशन को हम पढ़ते हैं। Classification on the basis of number of halogen atoms. अब बेसिकली ये क्या है, ये कुछ इस तरह की है चीज़ें। अगर हमारा C S three B R है और एक हमारा और कंपाउंड है जिसमें C H two C H two B R है, एक हमारा कंपाउंड इस तरह का भी हो सकता है जिसमें हम C H two B R and B R and C H two B R, इसमें तीन हैलोजन एक ही कंपाउंड में अटैच हों, या फिर एक और कंपाउंड हो सकता है जिसे आई थिंक NCERT में अभी गिवन नहीं है, बट आपको बता दूं मैं सी एच टू और एक ही कंपाउंड में दोनों हो। ये ज़रूरी नहीं है बी आर हो, ये एक्चुअली आपको जो गिवन था बुक में मैंने वो लिख दिया। आपको कोई भी ग्रुप हैलोजन ग्रुप हो सकता है like chlorine, fluorine, iodine, it doesn't matter. ये जो हैं ये हेलो एल Haloalkanes हैं, सॉरी Haloalkanes हैं। ये सारे जो हैं एलिफेटिक कंपाउंड्स हैं, इसमें बेंजीन कहीं नहीं है, बेंजीन नहीं है तो Haloalkanes, अगर बेंजीन है तो Haloarenes. समझे? तो अगर हम इसकी बात करें तो ये एक ही हैलोजन ग्रुप है, तो एक ही है तो हम मोनो हैलोजन कंपाउंड इसको बोलते हैं, इसको जो हम मोनो हैलोजन बोलते हैं। और हम इसकी नेमिंग जब बाद में करेंगे हम तो इसको हम mono haloalkanes like one bromo methyl, one bromo ethyl, इस तरह से नेमिंग मैंने जैसे इलेवेंथ क्लास में आपको बता रखा है वैसा ही होगा। और अगर एक ही कंपाउंड में अगर दो हैलोजन ग्रुप्स हैं तो उनको हम डाई हेलो बोलेंगे, डाई हेलो एल्केन, क्योंकि अल्केन है और अल्केन में दो है हैलोजन ग्रुप तो इसे हम डाई बोलें। अगर सिमिलरली ये तीन है तो इसको हम ट्राई हेलो एल्केन बोलेंगे। ट्राई क्यों बोलेंगे? क्योंकि इसमें तीन है। सिमिलरली ये दोनों ब्रोमीन एक ही कार्बन पे हैं तो इसको भी हम डाई ब्रोमो ही बोलेंगे, ड्राई ब्रोमो अल्केन। अब बात आती है कि इसमें और इसमें एक अच्छी चीज़ है कि अगर दोनों हैलोजन ग्रुप, अगर दोनों हैलोजन ग्रुप एक ही कार्बन पे अटैच हों तो उन्हें हम जेमिनल डाइहेलाइड भी बोलते हैं।
हम क्या बोलते हैं इन्हें? जेमिनल डाई हेलाइड। आप इस बात को ध्यान रखें कि अगर कोई भी हैलोजन ग्रुप, कोई भी हैलोजन ग्रुप अगर एक ही कार्बन पे अटैच हो दोनों, तो उसे हम जेमिनल बोलते हैं। और अगर दोनों एडजासेंट कार्बन पे अटैच हों, एडजासेंट मतलब अगल बगल अगर कार्बन पे अटैच हो दोनों, तो उसे हम विसिनल डाइहेलाइड बोलते हैं। तो geminal dihalide and vicinal dihalide, ये चीज़ आप याद रखेंगे। अब आइए एरोमेटिक, एरोमेटिक कंपाउंड्स पर चलते हैं। एरोमेटिक कंपाउंड्स क्या है? बेंजीन, बेंजीन पे आप कोई हैलोजन ग्रुप लगा दे एक्स, अगर दो हैलोजन ग्रुप्स लग जाए और तीन, ऐसे छः पोजीशंस हैं, आप चाहें तो छः पे भी लगा सकते हैं, बट उसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो जैसे अब ये ऊपर मोनो Haloalkane था, अब नीचे मोनो हेलो, अब अल्केन के जगह हम एरीन यूज करेंगे, क्योंकि ये क्या है, एरोमेटिक कंपाउंड है, तो हम इसको क्या बोलेंगे, एरीन बोलेंगे। सिमिलरली ये दो कंपाउंड्स हैं, तो ये बेसिकली दो हैलोजन ग्रुप्स अटैच्ड हैं, तो इसको हम डाई Haloarenes बोलेंगे। सिमिलरली इसको हम ट्राई Haloarenes बोलेंगे। समझ में आया? This is basically the classification. अब ये क्लासिफिकेशन जो है वो डायरेक्टली जो है ब्रोमीन, क्लोरीन, फ्लोरीन ग्रुप जो है डायरेक्टली अटैच्ड है। अब सेकेंड क्लासिफिकेशन क्या है कि सेकेंड क्लासिफिकेशन है compounds containing C S C S P three C X bond. Basically ये कुछ खास नहीं है, जैसे हमने प्रीवियस सेशन हमने हाइड्रोक्सिल ग्रुप्स या फिर एमाइंस के लिए 1 डिग्री एमाइन, 2 डिग्री एमाइन या फिर 1 degree alcohol, 2 degree, 3 degree alcohol किए थे। क्लासिफिकेशन सिमिलर है। अगर जो है कोई भी मान लीजिए सी एच थ्री है, सी है, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एंड एक्स, C H three C C H three hydrogen X C H three C H three C H three and X. Basically इसमें क्या होता है कि 1 डिग्री, 2 डिग्री एंड 3 डिग्री अगर फाइंड आउट करना है तो आप बेसिकली ये देखें कि जैसे हेलोजन ग्रुप अटैच है जिस कार्बन से, उस कार्बन से कितने कार्बन्स अटैच्ड हैं। जैसे हेलोजन जो है इस कार्बन से अटैच है और ये कार्बन सिर्फ एक कार्बन एटम से अटैच है, दैट इज सी एच थ्री, बाकी के दोनों हाइड्रोजन है तो उसे हमें कोई मतलब नहीं है। अगर एक सी एच थ्री से अटैच है तो दैट इज 1 डिग्री हैलाइड। अगर दो से अटैच्ड हैं, जैसे कि एक्स जो है सी से अटैच्ड है और सी ये वाली सी जो है वो दो सी एच थ्री से अटैच्ड है तो ये 2 डिग्री हो जाएगा। और ये 3 से अटैच्ड है, 1 2 3, तो ये 3 डिग्री हो जाएगा। और जो 1 डिग्री हैलाइड होते हैं उनको प्राइमरी हैलाइड बोलते हैं, प्राइमरी हैलाइड। जो 2 डिग्री होते हैं वो सेकेंडरी होते हैं एंड जो 3 डिग्री होते हैं वो टर्सरी होते हैं। अब एक एग्जाम्पल लेता हूँ, आप मुझे बताएं कि ये जो कार्बन होगा, ये जो हेलोजन ग्रुप है, ये प्राइमरी हैलाइड है, सेकेंडरी हैलाइड है और टर्सरी हैलाइड है। बताइए आप कि ये जो कंपाउंड मैंने एग्जाम्पल में लिख रखा है ये प्राइमरी है, सेकेंडरी है या टर्सरी है। आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम जैसा कि थ्योरी में आपको बताया कि प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी देखना बहुत बड़ी बात नहीं है। हमें क्या देखना है, हमें देखना है कि हेलोजन ग्रुप जिस कार्बन से अटैच्ड है, अगर हम इसको ओपन स्ट्रक्चर कर दें तो C H three C C H three, यहाँ पर है हाइड्रोजन, ये C hydrogen hydrogen and X. X क्या है, कोई भी हेलोजन ग्रुप है। तो अगर हम इसकी बात करें तो हेलोजन से जो कार्बन अटैच है वो सिर्फ 1 कार्बन से अटैच है, क्योंकि ये दोनों हाइड्रोजन है। एक साइड तो खुद हेलोजन ही ग्रुप है तो उसकी भी काउंटिंग नहीं होती, ना हाइड्रोजन की काउंटिंग होती है, सिर्फ कार्बन की काउंटिंग होती है। तो ये वाली कार्बन से ही हमें मतलब है। ये वाला कार्बन सिर्फ एक कार्बन से अटैच है तो ये प्राइमरी हैलाइड है।
This is primary halide. हमें इस कार्बन से कोई मतलब नहीं होता। अगर हम primary, secondary and tertiary define कर रहे हैं कि कौन सी हेलाइड है, तो हमें इस बात से कोई मतलब नहीं होता है कि उसके एडजेसेंट कार्बन पर कितने कार्बन अटैच है। हमें सिर्फ उस कार्बन से मिल, हमें सिर्फ उस कार्बन से मतलब है जो हमारे हैलोजन ग्रुप से डायरेक्ट अटैच्ड है। एंड अगर वो वाली कार्बन तीन कार्बन से अटैच्ड है तो दैट इज टर्सरी हेलाइड, अगर दो से अटैच है तो सेकेंडरी हेलाइड, और अगर एक से अटैच है तो वो हो गया हमारा प्राइमरी हेलाइड। आई होप आपको समझ में आया होगा। अब आइए बात करते हैं अलाइलिक हेलाइड्स किसको बोलते हैं। अलाइलिक हेलाइड्स, अलाइलिक हेलाइड्स वो होते हैं जो डबल बॉन्ड के जो कार्बन अटैच होता है उससे अटैच्ड हैलोजन ग्रुप्स। लाइक ये क्या है, C H two double bond C H C H two C L. ये क्या है कि जिस कार्बन से ये सी एच टू अटैच्ड है, या फिर हम जिसे कह सकते हैं जिससे हैलोजन ग्रुप का जिस कार्बन से अटैच्ड है वो कार्बन अगर किसी डबल बॉन्डेड कार्बन एटम से अटैच्ड हो, या फिर अगर वो डबल बॉन्डेड सिस्टम हो, तो उसे हम अलाइलिक हेलाइड बोलते हैं। उसे क्या हम बोलते हैं, allylic halide, although it is also a primary halide. ये है तो एक प्राइमरी हेलाइड ही, क्योंकि ये जो हैलोजन ग्रुप जिससे अटैच्ड है कार्बन से, वो सिर्फ एक ही कार्बन से अटैच्ड है, and hence this is a primary halide, but it is also a allylic halide. Allylic halide क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो है ये वाली जो पोजीशन होती है डबल बॉन्ड के जस्ट एडजेसेंट कार्बन की जो पोजीशन होती है जिस पर डबल बॉन्ड कोई पोजीशन नहीं होता है, इसको हम अलाइलिक पोजीशन बोलते हैं। अगर हम आपको इन जनरल फॉर्म में बताऊं तो अगर हम C H two double bond C H, अगर हम सी एच टू लिखें और इधर कोई ग्रुप ना लगाएं, हमने इधर ब्लैक मान लिया, हम इधर कुछ भी लगा सकते हैं इस बॉन्ड पर, तो ये वाली जो कार्बन होती है वो अलाइलिक कार्बन होती है। ये अलाइलिक कार्बन है, और अगर इससे जितने भी ग्रुप अटैच्ड होंगे, अगर वो हैलोजन है तो मान लीजिए अगर कोई हैलोजन ग्रुप है तो ये अलाइलिक हेलाइड हो जाएगा।
समझ में आया? और अगर, अगर यही हैलोजन ग्रुप अगर directly double bonded carbon atom से अटैच्ड हो जाए लाइक दिस, तो ये जो कंपाउंड होगा वो विनाइलिक हैलाइड होगा। ये जो कंपाउंड जो होगा विनाइलिक हैलाइड होगा। एंड अगर आप देख सकते हैं तो ये लोन पेयर के और डबल बॉन्ड के बीच में सिर्फ एक सिंगल बॉन्ड है, तो यहाँ पर रेजोनेंस हो सकता है एंड होता है। अगर हम बात करें लोन पेयर के अल्टरनेट पर लोन पेयर या लोन पेयर के अल्टरनेट पर और डबल बॉन्ड हो तो वहाँ पर रेजोनेंस होता है, वहाँ पर जो होता है वो रेजोनेंस होता है। अगर मैं इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाकर दिखाऊं आपको तो Cl जो है अपना लोन पेयर डोनेट करेगा, तो Cl का लोन पेयर डबल बॉन्ड में कन्वर्ट होगा। अब चूंकि ये डोनेट किया है CH2 CH, चूंकि ये डोनेट किया है तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, क्योंकि ये डोनर है, डोनर हमेशा पॉजिटिव चार्ज एक्वायर करते हैं, और इसकी जो लोन पेयर है डबल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगी। अब हमें क्या करना है कि हमें कार्बन की वैलेंसी भी सही रखनी है, क्योंकि कार्बन की वैलेंसी 4 होती है, हम उसको भी 5 नहीं कर सकते। तो इसके लिए क्या होता है कि ये डबल बॉन्ड टूट जाएगा और ये डबल बॉन्ड कुछ इस तरह से टूटेगा ताकि यहाँ पर डबल बॉन्ड फिर से बन सके। अब उसके लिए क्या हो सकता है, अगर ये डबल बॉन्ड यहाँ पर अगर नेगेटिव चार्ज देता है, अगर यहाँ पर नेगेटिव चार्ज देता है तो फिर रिपल्सन होगा इसके लोन पेयर और इसके लोन पेयर के बीच में, है ना। तो इसीलिए क्या होता है कि ये जो डबल बॉन्ड है ये डबल बॉन्ड टूट जाता है कुछ इस तरह से, और फिर यहाँ पर माइनस चार्ज आ जाता है। ये होगी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। तो आप ये सोच रहे होंगे कि अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है तब इसमें भी एसएन रिएक्शन नहीं होता होगा, क्योंकि अगर किसी भी हैलाइड के बीच में अगर डबल बॉन्ड करेक्टर आ जाता है तो उसमें एसएन रिएक्शन नहीं होते हैं। तो अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं। अगर कोई भी विनाइलिक हैलाइड अगर आपको दे दिया जाए, अगर उसमें एसएन रिएक्शन बोला जाए कि एसएन रिएक्शन होता है, दैट इज नॉट पॉसिबल।
वहाँ पर एसएन रिएक्शन नहीं होती हैं। समझ में आया? अगर समझ में आया तो फिर आगे बढ़ते हैं। एंड अब बात करते हैं हमारा क्या हो गया, अलाइलिक हेलाइड हो गया, विनाइलिक हेलाइड भी मैंने आपको बता दिया। Vinylic halide and allylic halide में क्या डिफरेंस है। अलाइलिक हेलाइड्स वो हैं जो डबल बॉन्ड को सेपरेट करते हों हैलोजन से। ये जो कार्बन है अलाइलिक पोजीशन, इसको बोलते हैं अलाइलिक कार्बन बोलते हैं। एंड विनाइलिक कार्बन क्या है, जिसमें कोई डिफरेंस ना हो, डायरेक्टली हैलोजन ग्रुप आ जाते हैं। और इसके पास लोन पेयर है, लोन पेयर के अल्टरनेट पर डबल बॉन्ड क्या है, लोन पेयर के अल्टरनेट पर डबल बॉन्ड, अगर ऐसा है तो रेजोनेंस होगा, और अगर रेजोनेंस जहाँ होगा तो यहाँ पर डबल बॉन्ड कैरेक्टर आएगा। रेजोनेंस में भी मैंने आपको दिखाया। और अगर डबल बॉन्ड की कैरेक्टर की जो बॉन्ड स्ट्रेंथ होती है बहुत ज़्यादा होती है, due to which S N reaction ये शो नहीं करते हैं। अगर बात की जाए अलाइलिक हेलाइड्स की, तो इनके बीच में सी एच टू ग्रुप एक आ जाता है, जिसके वजह से इनके बीच का जो रेजोनेंस है वो नहीं हो पाता, क्योंकि रेजोनेंस की कंडीशन ही होती है कि अल्टरनेट पर लोन पेयर के पाई बॉन्ड होना चाहिए। चूँकि ऐसा नहीं है तो इसलिए यहाँ पर रेजोनेंस नहीं होता है और यहाँ पर एसएन रिएक्शन होती है। यहाँ पर एसएन रिएक्शन होगी एंड यहाँ पर एसएन रिएक्शन नहीं होगी। एसएन रिएक्शन क्या है? SN is stands for nucleophilic substitution reaction, nucleophilic substitution reaction. चलिए आइए अब बेंजालिक हेलाइड देख लेते हैं। विनाइलिक हेलाइड मैंने आपको बता ही दिया। अगर हम बेंजालिक हेलाइड की बात करें तो वो कुछ नहीं है, बस सिमिलर टू अलाइलिक हेलाइड है, है ना। अगर हम इसकी बात करें तो ये जो ऊपर हम मैंने अलाइलिक हेलाइड लिखा है और जो यहाँ पर लिखा है अलाइलिक हेलाइड, आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी चीज़ें सिमिलर हैं। सिमिलर क्या है, इस डबल बॉन्ड के, ये जो डबल बॉन्ड है और इस हैलोजन के बीच में एक सी एच टू ग्रुप आ गया। सिमिलरली इसमें भी यही हुआ था, ये जो डबल बॉन्डेड सी एच है, इस डबल बॉन्ड के बीच में अगर कोई भी नहीं आता तो विनाइलिक होता है, लेकिन ये सी एच टू आ गया है ड्यू टू विच ये अलाइलिक हो गया। अब सिंस वो एलिफेटिक था तो उसे हमने अलाइलिक नाम दे दिया है, और ये बेंजीन में है तो इसे हम बेंजाइलिक नाम दे देते हैं।
बस इतना ही डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है कि अगर सी एच टू अगर बीच में आ गया तो वो अलाइलिक हो गया, और अगर सी एच टू ग्रुप गायब हो गया तो रेजोनेंस हो जाएगा, और रेजोनेंस हुआ तो वो अराइलिक हो जाएगा। अगर हम बेंजीन रिंग की बात करें तो वो अराइलिक हो जाएगा। This is aryl halide and this is benzyl halide. समझ में आया आपको? तो चारों तरह के हेलाइड सबको समझ में आए, allylic halide, benzylic halide, aryl halide, vinylic halide. This one is allylic halide, this is vinylic halide. Vinylic halide या विनाइल हेलाइड आप लिखें, दोनों बातें की है। ये benzylic halide and this is aryl halide. समझ में आया? अगर समझ में आया हो तो आइए, मैंने कुछ एग्जाम्पल्स लिख रखे हैं जिसको हम डिस्कस कर लेते हैं कि इसमें कौन सा अलाइलिक हेलाइड है, कौन से विनाइलिक है एंड कौन सा हेलोएल्केन जनरल है एंड कौन सा क्या है। आइए डिस्कशन करते हैं। तो अगर हम फर्स्ट को देखें तो सी एच थ्री है, C H double bond C H and X. मैंने आपको बताया था कि अगर हैलोजन और डबल बॉन्ड के बीच में कोई भी अगर कार्बन एटम ना हो, अब देख सकते हैं इस ये जो लोन पेयर है, लोन पेयर के एक बॉन्ड छोड़ने पर डबल बॉन्ड आ जा रहा है, रेजोनेंस वाला है। अगर रेजोनेंस वाला है तो विनाइलिक होगा, ये क्या होगा, विनाइलिक हैलाइड होगा। और अगर हम इसकी बात करें सेकंड की, तो अगर हम सेकंड की बात करें तो इसमें कोई डबल बॉन्ड नहीं है कहीं भी। अगर डबल बॉन्ड नहीं है तो ये इन जनरल जो है वो हेलो एल्केन है, जनरल हेलो एल्केन। अगर हम इसकी नेमिंग करें तो हम इसको क्या लिखेंगे, प्रोपाइल हैलाइड। अगर ये क्लोरीन रहा तो क्लोराइड हो जाएगा, ब्रोमीन रहा तो ब्रोमाइड हो जाएगा एंड सो ऑन। सिमिलरली अगर इस ग्रुप को देखें तो ये भी डबल बॉन्ड फिर जस्ट हैलोजन ग्रुप, ये डबल बॉन्डेड कार्बन था, इससे जस्ट हैलोजन ग्रुप आ गया, और हैलोजन ग्रुप आ गया तो विनाइल हैलाइड या विनाइलिक हैलाइड।
समझ में आया? अब बात करते हैं फोर्थ ऑप्शन की। अगर फोर्थ ऑप्शन देखें तो इसमें डबल बॉन्ड है, बट आप इसकी पोजीशन देखिए। इसकी पोजीशन जो है, अगर कोई भी कार्बन अगर बीच में नहीं आता तो हम उसको विनाइल बोलते हैं, एक आता है तो हम उसको अलाइल बोलते हैं, बट अगर दो आ जाए तो दो आ जाए तो हम उन दोनों को कैटेगराइज नहीं करते, इन जनरल उसको बोलते हैं। ये न अलाइल है न विनाइल है, ये इन दोनों में से कोई नहीं है। इस पे एसएन रिएक्शन होती है क्योंकि रेजोनेंस का कोई इशू ही नहीं है, और रेजोनेंस का कोई इशू नहीं है, डबल बॉन्ड कैरेक्टर नहीं है, अगर सिंगल बॉन्ड है तो आसानी से टूट सकता है और वहाँ पे एसएन रिएक्शन हो सकती है। अब आइए इस ऑप्शन को देखते हैं। अगर हम इसकी बात करें, इसको अगर हम ओपन कर लें तो सी एच टू है, फिर एक्स है। बेंजीन रिंग और हैलोजन ग्रुप के बीच में एक सी एच टू ग्रुप आ गया। अगर एक सी एच टू ग्रुप आ गया तो ये जो होगा बेंजाइल होगा, बेंजाइलिक हैलाइड। सिमिलरली अगर इसकी बात करें तो हमें सी एच थ्री से कोई मतलब नहीं है, ये एक सब्स्टिट्यूएंट है जो सी एच टू एक्स के बजाय एक सी एच थ्री और लगा हुआ है, तो हमें उससे कोई मतलब नहीं है। हमें अगर बेंजाइलिक हैलाइड डिफाइन करना है तो हम क्या देखते हैं कि सी एच टू और एक्स अगर बीच में है सी एच टू तो वो बेंजाइलिक होगा, अगर सी एच टू नहीं है तो अराइल हैलाइड होगा या अराइलिक हैलाइड होगा, लाइक दिस। अगर इसमें सी एच टू नहीं है, डायरेक्टली बेंजीन से अटैच्ड है तो ये अराइल हैलाइड होगा। एंड अगर हम इसकी बात करें तो इसमें कोई डबल बॉन्ड नहीं है बीच में, और अगर हम इसको ओपन करें तो ये सी एच टू है, सी एच टू, फिर एक्स है। अगर एक भी सी एच टू ग्रुप बीच में नहीं होते हैं तो ये अराइल हैलाइड होता है, एक होते हैं तो बेंजाइल हैलाइड होता है, दो हैं तो एज सिमिलर जैसा मैंने ऊपर वाले एलिफेटिक वाले को बताया, इसे ना हम अराइल हैलाइड में डिफाइन करते हैं और ना ही हम बेंजाइल हैलाइड, क्योंकि कंडीशंस को सेटिस्फाइड नहीं कर रहा है तो हम इसे define aryl halide and benzyl halide के फॉर्म में नहीं करते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं एंड आगे हम जो नेक्स्ट टॉपिक दिया है एंड that is nomenclature.
Nomenclature आपने बहुत अच्छे से पढ़ रखा है क्लास इलेवेंथ में। मैं यहाँ पर सिर्फ कुछ एग्जांपल्स करा दे रहा हूँ ताकि आपको एक रिवीजन हो जाए, और अगर उसके लिए भी अगर आपको ज़्यादा रिवीजन की ज़रूरत है तो आप क्लास इलेवेंथ में जितने भी लेक्चर्स पढ़े हैं आपने उसको रेफ़र करिए, अपने नोट्स को रीड करिए, क्योंकि वो सबसे इम्पोर्टेंट है। वहाँ पर मैंने हर एक फंक्शनल ग्रुप की Nomenclature सिखा रखी है, तो जाइए उसको रिवाइज करिएगा। बिफोर दैट मैं आपको यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स करा दे रहा हूँ। फर्स्ट एग्जाम्पल अगर मैं बुक की ही बात करूँ तो वो गिवन है C H three C H two C H two and B R. Second है C H three C H C L and C H three, and अगर हम इसकी बात करें तो है ये C H three C H C H three C H two C L. First of all हम क्या करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल नंबरिंग करते हैं। नंबरिंग कहाँ से करते हैं, जहाँ कोई सब्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट हो। सब्स्टिट्यूएंट फर्स्टली यहाँ से प्रेजेंट है तो हम यहीं से नंबरिंग स्टार्ट करेंगे। वन टू थ्री, तीन कार्बन्स हैं। अगर तीन कार्बन्स हैं तो हम प्रॉप यूज करते हैं, और फर्स्ट पे ब्रोमीन अटैच है तो अगर इसकी हम I U P S C naming करें तो फर्स्ट सब्स्टिट्यूएंट क्या है, ब्रोमो है, ब्रोमो है, और ये तीन है, सभी अल्केन्स हैं, तो हम प्रोपेन लिखेंगे, वन ब्रोमोप्रोपेन, इसकी Nomenclature आएगी। सिमिलरली अगर हम इसकी बात करें तो इसकी नंबरिंग हम लेफ्ट साइड से करें या राइट साइड से करें कोई इफेक्ट नहीं आएगा, क्योंकि वन टू थ्री वैसे भी ये सेकेंड पोजीशन पर आएगा सब्स्टिट्यूएंट। अगर इधर से भी करें तो वन टू थ्री तो भी सेकेंड नंबर पे आएगा, तो हम किसी भी नंबर से कर सकते हैं। लेफ्ट से इधर से करते हैं तो वन टू थ्री, इसकी नंबरिंग करें तो सब्स्टिट्यूएंट स्टार्ट करते हैं। टू पर है सब्स्टिट्यूएंट, टू पर है, डैश क्लोरो है, सब्स्टिट्यूएंट क्या है, क्लोरो है, हमने क्लोरो लिखा। लाइक अगर ब्रोमीन हो तो ब्रोमो यूज करते हैं, क्लोरीन हो तो क्लोरो यूज करते हैं, फ्लोरीन हो तो फ्लोरो यूज करते हैं, है ना। अगर आयोडीन है तो आयोडो यूज करते हैं। और तीन कार्बन अटैच्ड हैं, मतलब मेन चेन में तीन कार्बन है, तो ये क्या होगा, प्रोपेन यूज हो जाएगा।
समझ में आया? आइए अब लास्ट एग्जांपल एक और देख लेते हैं Nomenclature का ही। अब इसमें अगर हम देखें तो ये कुछ इस तरह से है कि C H, C H three, C H three, C H two, C L, ऐसा है, गिवन है। तो अगर हम नंबरिंग स्टार्ट करें तो अगर नंबरिंग हम देखें तो इसमें दो तरह के सब्स्टिट्यूएंट हैं, एक ये मिथाइल ग्रुप और एक ये क्लोरीन। तब समस्या ये आती है कि हम नंबरिंग स्टार्ट करें तो करें किससे, क्योंकि सब्स्टिट्यूएंट के हिसाब से अगर देखें तो दो सब्स्टिट्यूएंट हैं। तो हम नंबरिंग उस तरह से स्टार्ट करते हैं जिससे कि हमारा पहले सब्स्टिट्यूएंट आए, जिधर से सब्स्टिट्यूएंट सबसे पहले आ जाए हम उधर से ही नंबरिंग स्टार्ट करते हैं। जैसे अगर हम इधर से नंबरिंग स्टार्ट करें तो ये वन टू सेकेंड नंबर पे ये आएगा और थर्ड नंबर पे क्लोरीन आएगा। और अगर दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर हम इधर से नंबरिंग करें तो फर्स्ट नंबर पे ही क्लोरीन आ जाएगा, क्योंकि सबसे पहले ही आ जाएगा सब्स्टिट्यूएंट, तो हम नंबरिंग इधर से ही करेक्ट होती है। तो ये वन टू थ्री, अब नेमिंग करते हैं, वन, वन पे है क्लोरो, फिर आगे बढ़ते हैं तो टू, टू पे है मिथाइल, और फिर मेन चेन में वन टू थ्री तीन कार्बन अटैच हैं, तो ये हो जाएगा प्रोपेन। तो इसकी अगर फुल नेमिंग अगर हम करें तो इसकी फुल नेमिंग आएगी I U P S C naming one chloro two methyl propane. I hope आपको समझ में आया होगा, इसमें कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। आइए एक और एग्जांपल मैं अपनी तरफ से कर देता हूँ बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन में। एक ये मैंने अपना क्वेश्चन बना रखा है, अपने से मैंने बना लिया। अब अगेन यही सवाल उठता है कि नंबरिंग करे तो करे किधर से, क्योंकि दो सब्स्टिट्यूएंट हैं, मेन चेन में नंबरिंग करना है हमें, तो नंबरिंग हम हमेशा उसी साइड से करेंगे जिसमें सब्स्टिट्यूएंट सबसे पहले आए। सब्स्टिट्यूएंट सबसे पहले अगर हम यहाँ से इस कार्बन से अटैच स्टार्ट करें तो ये बेसिकली जितने भी कॉर्नर्स होते हैं सब कार्बन को अटैच शो करते हैं। अगर मैं इसकी ट्रांसफॉर्मेशन करूँ तो ये सी एच थ्री है, ये सी एच है, C L, C H two, C H two, C L. Actually ये बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन हम इसलिए यूज करते हैं ताकि ये काफ़ी आसानी से हमें समझ में आ सके। अब देखिए इसी को जितनी आसानी से हम ऊपर लिख लेते हैं, नीचे लिखना काफ़ी डिफिकल्ट होगा। सी एच थ्री लिखो, C H, C H two, C H two, C L, इतना न लिखना पड़े इसीलिए हम बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन यूज करते हैं, वो ज़्यादा कन्वीनियंट होता है। अब नंबरिंग स्टार्ट करते हैं। मेन चेन, मेन चेन ये आएगी, तो numbering one two three four. Now come to the point, one chloro, one पर क्या है क्लोरो, फिर आगे बढ़े सब्स्टिट्यूएंट अभी और है तो थ्री पर भी है क्लोरो, तो हम वन क्लोरो थ्री क्लोरो लिखें वो गलत होगा। तो इसीलिए अब क्योंकि सब्स्टिट्यूएंट सेम है तो हम क्या करते हैं कि वन कॉमा थ्री लिखते हैं। इसका मतलब ये होता है कि वन पर भी क्लोरो है और थ्री पर भी क्लोरो है, है ना। अब वन क्लोरो थ्री क्लोरो लिखें ये गलत होता है, इसलिए हम यूज करते हैं one comma three, that is one पे भी क्लोरो है और थ्री पे भी क्लोरो है। One comma three di chloro, di chloro का मतलब दो क्लोरो है, दो क्लोरीन है। और मेन चेन में वन टू थ्री फोर चार कार्बन अटैच हैं, तो ये इससे यहाँ पर हो जाएगा ब्यूटेन। तो इसकी नेमिंग क्या आएगी, one comma three dichloro butane. समझ में आया? ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपके प्रीवियस सेशन में करा चुका हूँ मैं, आप वहाँ पर जाके अपना रिवीजन करें। अब आइए, ये तो हुआ हमारा Haloalkanes का Nomenclature. अब Haloarenes का भी थोड़ा पढ़ लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया Haloarenes क्या होते हैं, अगर बेंजीन रिंग से अटैच्ड हों तो वो Haloarenes होते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल मैंने बना रखे हैं, ये लास्ट वाला थोड़ा डिफरेंट है, है ना। आइए देखते हैं।
तो अगर हम इसकी बात करें तो इसको हम one two three four five six numbering करेंगे कुछ इस तरह से बेंजीन रिंग में। तो हम इसको क्या बोलते हैं, वन ब्रोमो बेंजीन। हम वन ब्रोमो बेंजीन बोले या सिर्फ ब्रोमो बेंजीन बोले। ब्रोमो बेंजीन का मतलब ये होता है कि एक ही ब्रोमो है और उसे कोई सेटिस्फेक्शन नहीं होती कि किस पोजीशन पे ऑर्थो है, मेटा है, पैरा है, इससे कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ता क्योंकि वन है तो कहीं पे भी लगा दो, है ना। तो ये आपका वन ब्रोमो बेंजीन लिखने के बजाय हम ब्रोमो बेंजीन लिखते हैं। अब दूसरा आता है, दूसरा एग्जाम्पल देखें तो वन, अब इसमें, इसमें भी थोड़ी कंफ्यूजन होती है कि अब हम नंबरिंग इधर से एंटी क्लॉकवाइज कर सकते हैं कि वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, या फिर क्लॉकवाइज भी कर सकते हैं। तो नंबरिंग सबसे बेस्ट वो होती है कि जो सब्सटीट्यूएंट है, सब्सटीट्यूएंट क्या है, जो ये अटैच्ड है, इनको सबसे पहले ही प्रायोरिटी देनी है। तो अगर हम इससे वन से स्टार्ट करें तो ये टू आ जाएगा। अगर हम इधर से घूम के जाते हैं तो one two three four five six, ये छठवें नंबर पे आता है ना। तो इसको सबसे प्रायोरिटी देनी है तो वन टू स्टार्ट किए कुछ इस तरह से कि इनकी प्रायोरिटी बनी रहे। तो one two three four five six, अगर हम इसकी नेमिंग करें तो वन कॉमा टू डाई ब्रोमो, जैसा कि मैंने बताया वन ब्रोमो टू ब्रोमो लिखें, उससे ज़्यादा कन्वीनियंट होता है कि वन कॉमा टू डाई ब्रोमो लिखें। इससे ये पता चल जाता है कि वन पे भी ब्रोमो है और टू पर भी ब्रोमो है। तो one comma two di bromo benzene ये यहाँ पर है, ये क्या हो जाएगा one comma two di bromo benzene. Similarly अगर हम इसकी बात करें इस एग्जाम्पल की तो one two three four five six, तो वन कॉमा टू कॉमा फोर, क्योंकि सब्सटीट्यूएंट सब एक ही हैं, tri bromo benzene, one comma two comma four tri bromo benzene.
अब आप लोग को बुक में देखकर कुछ कंफ्यूजन हो रहा होगा, क्योंकि इसके कॉमन नेम में जो है वो एम लिखा हुआ है, सिम लिखा हुआ है, पता नहीं क्या क्या लिखा हुआ है। आप लोगों को कंफ्यूजन हो रहा होगा, हम हंड्रेड टेन परसेंट श्योर। तो कंफ्यूजन ना हो, कंफ्यूजन क्रिएट किया जाए, सॉरी कंफ्यूजन क्लियर किया जाए। तो आइए कंफ्यूजन क्लियर करते हैं। कोई भी बेंजीन रिंग ले लीजिए, कोई भी क्या एक ही बेंजीन रिंग होती है। अगर हम बेंजीन रिंग ले लें तो ये नॉर्मल तो एक बेंजीन रिंग है, कोई सब्स्टिट्यूएंट जब तक नहीं लगा ये बेंजीन घूम रहा था। फिर किसी ने क्या किया कि इसको पकड़ के इसके सर पर कोई सब्स्टिट्यूएंट लगा दिया, कोई भी सब्स्टिट्यूएंट। मैंने सब्स्टिट्यूएंट इन जनरल एस ले दिया, ये वेरिएबल है, यह सब्स्टिट्यूएंट कुछ भी हो सकता है, कोई भी ग्रुप हो सकता है। बेंजीन घूम रहा था, इसके सर पे कोई पकड़ के एस लगा दिया, कोई भी सब्स्टिट्यूएंट। अब ये घूम नहीं सकता क्योंकि इसके सर पे बाहर आ गया है, अब ये गली गली नहीं घूम सकता। तो इससे जब सब्स्टिट्यूएंट से पूछा गया तो ये बोला कि जस्ट बगल वाला कार्बन के जो पोजीशन है, जस्ट बगल वाली वो ऑर्थो है, ये दोनों कार्बन है इसके लिए ऑर्थो है, उसके जस्ट आगे वाला दो कार्बन्स जो है वो मेटा है, एंड ठीक सामने वाला जो है कार्बन वो इसके लिए पैरा है। अब इस बात को ध्यान रखें, जरूरी नहीं है कि ये सब्स्टिट्यूएंट यहाँ भी हो, यहाँ भी हो सकता है। मैंने जो बताया वो याद रखें, सब्स्टिट्यूएंट के जस्ट बगल वाले कार्बन्स जो होते हैं वो ऑर्थो होते हैं, समझ में आया। उसके बाद वाले मेटा होते हैं जो दोनों आते हैं, और पैरा होता है लास्ट वाला। इसका मतलब कोई भी सब्स्टिट्यूएंट के रिस्पेक्टली दो ऑर्थो पोजीशंस होते हैं, दो मेटा पोजीशंस होते हैं एंड वन पैरा पोजीशन होता है। समझ में आया? और ये सब्स्टिट्यूएंट अब कहीं भी लग सकता है। मान लीजिए कि सब्स्टिट्यूएंट हम जस्ट ऊपर न लगा के हमने यहाँ पर लगा दिया, वही मान लीजिए ब्रोमीन हमने लगा दिया, ये हमारा हो गया। अब अगर आप ऊपर की चीज़ें नहीं सीखें ये वाली तो आप इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं, फिर आपको लगेगा कि ये तो मेटा पोजीशन है, बट ऐसा नहीं है। मैंने आपको क्या बताया, सब्स्टिट्यूएंट जहाँ है उसके जस्ट बगल वाले ऑर्थो पोजीशन, अगर ये सब्स्टिट्यूएंट है हमारा तो ये दोनों ऑर्थो पोजीशन होंगे, ये दोनों इनके जस्ट बाद वाले मेटा होंगे और इसके ठीक सामने वाला पैरा होगा। समझ में आया? आइए कुछ एग्जांपल्स पहले करा देता हूँ ताकि आपको फिर से कोई कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि इसमें ऑर्थो मेटा पैरा में बहुत कन्फ्यूजन्स होते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स की बहुत सारी कंप्लेंट्स होती हैं। यहाँ पे हमने एन ओ टू लगा दिया, हमने यहाँ पर क्लोरीन लगा दिया, हमने यहाँ पर एस ओ थ्री एच लगा दिया। ये डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड्स हैं, इससे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। बेसिकली मैं डिफरेंट डिफरेंट इसलिए बना रहा हूँ ताकि आपको बाद में कोई दिक्कत ना हो। अभी दिक्कत हो चलेगा, बाद में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बाद में जो दिक्कत होती है वो कन्फ्यूजन क्रिएट करते हैं। Let's say this is C O C L three, C O C S three. अब फिर इसमें ऑर्थो मेटा पैरा डिसाइड करते हैं। शॉर्टकट में ओ एम पी लिखेंगे हम, झट से क्वेश्चन करते हैं। मैंने आपको बताया सब्स्टिट्यूएंट जहाँ लगा, इसके लिए ऑर्थो जस्ट बगल वाले, उसके जस्ट बाद वाले मेटा एंड ठीक सामने वाला पैरा। पैरा का आप इस तरह से याद रखें, पैरा जो है सब्स्टिट्यूएंट के पैर के साइड में होगा। जैसे कि मान लीजिए सब्स्टिट्यूएंट को अगर हम सर मान लें किसी बॉडी का, तो पैरा मतलब पैर, सबसे नीचे की चीज। समझ में आया? एन ओ टू को हमने क्या माना, सर, ये आपकी बॉडी हो गई नीचे की पार्ट, और ये सबसे नीचे आ गया पैर। सिमिलरली यहाँ पर ये क्लोरीन है, ये आपका सर हो गया, आई मीन ये बेंजीन का सर हो गया, ये बेंजीन का सर हो गया, तो इसके ठीक सामने वाला पैर आ गया, ये पैरा पोजीशन हो गया। अब इनके बीच में ऑर्थो मेटा होगा, ये जस्ट बगल वाले ऑर्थो, उनके जस्ट बगल वाले मेटा। सिमिलरली ये ऑर्थो, ये मेटा, ये पैरा। अगर हम इसकी बात करें तो ये बेंजीन की सर, ये इसका पैर, पैर मतलब पैरा, ये ऑर्थो, ये ऑर्थो, ये मेटा एंड ये meta. Ortho meta para clear हुआ कि नहीं? क्योंकि ये चीज़ें बड़ी कंफ्यूज क्रिएट कर देंगी, क्योंकि आगे हम अब इस substituent in benzene ring substitution जब पढ़ेंगे तो फिर इन सब की काफ़ी यूज होने वाला है। एंड अगर आपको ये क्लियर नहीं हुआ तो फिर बाद में आपको बहुत परेशानी हो सकती है।
तो अगर इतना आपको समझ में आ गया हो तो ये जो कॉमन नेम लिखे हुए हैं बेसिकली इनको क्लियर कर लेते हैं। आप एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल देख लेते हैं कि यहाँ पर ब्रोमीन है एंड यहाँ पर भी ब्रोमीन है, तो इसको क्या बोलते हैं, ये और ये, किसी को भी आप बेंजीन की सर मान सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप अगर इसको मान लें तो इसके लिए ऑर्थो, ये मेटा है, मेटा पोजीशन पर ये वाली ब्रोमीन है। अगर आप इसे मान लें तो इसके मेटा पोजीशन पर ये है। तो आप इन दोनों में से कोई भी मान सकते हैं, इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। मैं ऊपर वाला मान लिया। तो इसमें क्या है कि ऑर्थो, ये क्या बता रहा है कि ऑर्थो पर एक ब्रोमीन अटैच्ड है। ऑर्थो पर क्या है, सॉरी ऑर्थो नहीं, ऑर्थो तो ये है, मेटा पर, मेटा पर क्या है, एक ब्रोमीन अटैच्ड है। तो हम क्या लिखेंगे, और ब्रोमीन को ही हमने सर माना है तो हम क्या बोलेंगे इसको, मेटा डाइब्रोमोबेंजीन। समझ में आया? अगर यही ब्रोमीन के जस्ट ऑर्थो पोजीशन पर अगर ब्रोमीन होता तो हम उसे ऑर्थो डाइब्रोमोबेंजीन बोलते हैं। अगर यही पैरा पोजीशन पर होता तो हम इसे पैरा डाइब्रोमोबेंजीन बोलते हैं। समझ में आया क्या? ये होती है कुछ आपकी नेमिंग्स, एंड आप बाकी नेमिंग्स आप अपने से कर सकते हैं। तो हम क्या करें, हम आगे चलते हैं। एग्जाम्पल जो है NCERT में 10.1, आप उसे अपने से ट्राई करें क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कोई डिफ़िकल्ट तो मुझे नहीं लग रहा है। एंड ये आप आराम से कर सकते हैं, इसमें कोई डिफ़िकल्टी नहीं है। हाँ, एक काम करता हूँ, एग्जाम्पल 10.2 का क्वेश्चन नंबर फोर्थ एंड क्वेश्चन नंबर सिक्स में करा देता हूँ। अगर हमको एग्जाम्पल 10.2, अगर हम एग्जाम्पल 10.2 NCERT की अगर हम बात करें तो इसका क्वेश्चन नंबर 4 दिया हुआ है। ये डबल बॉन्ड है, ये सी एच थ्री, इधर भी है सी एच थ्री, हाइड्रोजन, ये है C H two B R, C H two B R.
आई थिंक सब सही से लिखा हुआ है, हाँ लिखा हुआ है। तो आइए फिर नंबरिंग स्टार्ट करते हैं। नंबरिंग एज यूजुअल, जिधर सब्सटीट्यूएंट होगा उधर से नंबरिंग होगी। सब्सटीट्यूएंट हमारा यहाँ है तो हम इधर से नंबरिंग स्टार्ट करेंगे और लॉन्गेस्ट चेन तक जाएंगे। लॉन्गेस्ट चेन मतलब जो पेरेंट चेन होगा उसमें नंबर ऑफ कार्बन एटम सबसे ज़्यादा होने चाहिए। नंबर ऑफ कार्बन एटम्स सबसे ज़्यादा किसमें कब होंगे, जब ये वन टू थ्री फोर आए, तो वन टू थ्री फोर, ये हो गई हमारी नंबरिंग। अब जो हम इसकी नेमिंग करते हैं तो नेमिंग में क्या होगा, वन ब्रोमो, वन ब्रोमो टू। अब क्या है कि अगर यहाँ पर तो डिफरेंट सब्स्टिट्यूएंट मिथाइल है तो one bromo two methyl, one bromo two methyl, one two three four, चार है तो मेथ एथ प्रॉप ब्यूट आपको याद होगा। तो हम क्या यूज करेंगे यहाँ पर, but, one bromo two methyl but, two second position पर है और क्या है, इन है कि आइन है, डबल बॉन्ड है। अगर सिंगल बॉन्ड होता तो हम एन यूज करते हैं, डबल बॉन्ड है तो हम इन यूज करेंगे, और ट्रिपल बॉन्ड होता तो हम आइन यूज करते हैं। तो टू पर इन होगा। समझ में आया? ये हो गई आपकी इसकी Nomenclature. एक और डिस्कस कर लेते हैं। को क्वेश्चन नंबर सिक्स जो गिवन है वो इस तरह से है। ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये सी एच थ्री, ये सी एच टू, ये B R. Again numbering longest chain, ये वन, ये टू, ये थ्री। अब यहाँ पर आप देखें आप तो जो फोर्थ वाली कार्बन थी जो इस वाले में, वो यहाँ पर नहीं है, तो यहाँ पर ब्यूट नहीं आएगा, यहाँ पर प्रॉप तक ही रहेगा, क्योंकि वन टू थ्री तीन ही आ रहे हैं तो प्रॉप ही होगा, बाकी सब कुछ ऑलमोस्ट सेम होगा। क्या होगा, one bromo two methyl prop two ene.
या फिर आप इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं, 1 bromo 2 methylene. 2 methylene का मतलब क्या होता है, 2 पर ही मिथाइल भी है और 2 पर ही इन भी है। समझ में आ रहा है आपको? दोनों Nomenclature सही है, आई थिंक आपको दिखा नहीं होगा, या ये दोनों ही सही है, आप इसमें से कोई भी आप करें, आपका कोई नंबर डिडक्ट नहीं होने वाला। तो यहाँ आपका कंप्लीट होता है Nomenclature. कुछ Intext questions भी दिए हुए हैं। Intext Question 10.1 जो दिया हुआ है, write structures of the following compounds. तो इजी इजी सवाल है, ऐसा इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, आप कर सकते हैं आराम से। तो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Nature of CX Bond. तो आइए डिस्कस करते हैं। तो आइए बात करते हैं कि Nature of CX Bond क्या होता है। Nature of CX Bond का मतलब होता है कि यहाँ पर अगर C H three C hydrogen hydrogen and X, X आपका क्या है, हैलोजन है, फ्लोरीन हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, आयोडीन हो सकता है। तो Nature of CX Bond जो डिपेंड करता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पर होती है। नेचर किसी भी बॉन्ड की दो तरह की होती है, एक पोलर होता है, एक नॉन पोलर होता है। ये फिर बेसिकली हम पोलराइजेशन यहाँ पर पढ़ लेते हैं। अब बात क्या होती है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पर जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है, इस बॉन्ड में क्या है, इस बॉन्ड में दो कार्बन, दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक इस हैलोजन के और एक इस कार्बन के, और शेयरिंग से एक ये सिंगल बॉन्ड बना है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर C H three C hydrogen hydrogen fluorine chlorine bromine and iodine. अगर मैं आपको बताऊं कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ कार्बन जो होता है, अगर इसकी एक्चुअल वैल्यू मैं अगर बताऊं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ कार्बन जो होता है वो 2.5 होता है।
Whereas electronegativity of fluorine is 4.0, जो most electronegative element of periodic table है। इसके बाद आता है क्लोरीन, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 3.0 होती है, 3.0। ब्रोमीन जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.8 होती है एंड आयोडीन 2.5 होता है। बेसिकली हम इतना कह सकते हैं कि on going down the group, अगर हम हैलोजन फैमिली की बात करें, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, तो जैसे जैसे हम डाउन द ग्रुप जाते हैं हमारी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है डिक्रीज होती है। अब बात ये आती है कि सिंस इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है फ्लोरीन की, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब निगेटिव इंसान, इलेक्ट्रोनेगेटिव मतलब ये निगेटिव इंसान है। फ्लोरीन जो है मोस्ट निगेटिव इंसान है, इसकी निगेटिविटी इतनी होती है कि इससे जल्दी कोई अटैच ही नहीं होना चाहता। क्यों नहीं होना चाहता? क्योंकि ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स को ये अपनी ओर खींच लेता है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है? The tendency to accept the electron pair towards itself. Electron को ये अपनी ओर एक्सेप्ट करता है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचता है। जो इलेक्ट्रॉन्स को खींचेगा वो, वो निगेटिव चार्ज आता है, बट सिंस ये पूरा इलेक्ट्रॉन को नहीं खींच पाता, अगर पूरा को खींच लेता है तो ये सिंगल बॉन्ड टूट जाता है। तो इसीलिए कुछ इलेक्ट्रॉन को खींचता है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड को जो इस सिंगल बॉन्ड में है, तो इसीलिए इसके ऊपर डेल निगेटिव चार्ज आता है। और कार्बन पे चूंकि ये निगेटिव कुछ अमाउंट अपने ओर खींच लिया, तो अब इसके पास तो इसकी मतलब कमी हो गई उस उन इलेक्ट्रॉन्स की। तो अगर ये डेल निगेटिव खींचा है तो इस पर डेल पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। ये होता है nature of CX Bond. अगर हम कार्बन फ्लोरीन की बात करें तो सिंस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा होती है फ्लोरीन की, इसलिए इसमें जो ये डेल निगेटिव की जो अगर मैग्नीट्यूड की अगर हम बात करें तो वो ज़्यादा होता है। बेसिकली जो पार्शियल निगेटिव चार्ज है जिसे हम डेल निगेटिव बोल रहे हैं, वो फ्लोरीन के केस में ज़्यादा होता है। सिमिलरली क्लोरीन के में भी होता है केस में, बट इसमें फ्लोरीन के कंपेरेटिवली कम होता है। ब्रोमीन में भी होता है बट इसमें और कम होता है, एंड आयोडीन में और भी ज़्यादा कम हो जाता है। क्या मतलब यूँ समझ लीजिए कि जीरो हो जाता है, क्योंकि कार्बन की भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5 है एंड आयोडीन की भी 2.5 है।
तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस जीरो हो जाता है, टू विच इनके बीच का जो बॉन्ड होता है वो पोलराइज नहीं हो पाता। ये बेसिकली जो इस बॉन्ड की जो दोनों इलेक्ट्रॉन्स हैं इनके बीच का जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, इन दोनों को एक्सेप्ट करने का जो होता है वो पोलराइजेशन होता है, बेसिकली पोलराइजेशन ऑफ बॉन्ड। ये जो बॉन्ड है CX Bond, ये पोलराइज हो जाता है ड्यू टू इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस। ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस जितना ज़्यादा होगा पोलराइजेशन ऑफ बॉन्ड उतना ही ज़्यादा होगा। जैसे अगर हम कार्बन फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस करें तो फ्लोरीन में से अगर इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5 माइनस कर दें तो इसकी वैल्यू अगर 1.5 आएगी। अगर हम इसको माइनस करें तो ये 0.5 आएगा। अगर हम ब्रोमीन के केस में करें तो 0.3 आएगा और इसमें तो 0 आएगा। सबसे ज़्यादा इसमें होगा पोलराइजेशन क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है, ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी ओर काफ़ी तेज़ी से खींचता है, इसलिए इसमें पोलराइजेशन सबसे ज़्यादा होता है, फिर क्लोरीन में, फिर ब्रोमीन में, फिर आयोडीन में। ये समझ में आया? इसीलिए कहा जाता है कि जो कार्बन एंड फ्लोरीन बॉन्ड है इसमें आयनिक कैरेक्टर ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू ऑल। अगर हम आयनिक कैरेक्टर का कंपैरिजन करें, अगर हम आयनिक कैरेक्टर की बात करें तो क्लोरीन, फ्लोरीन, क्लोरीन और कार्बन ब्रोमीन के बीच का बॉन्ड, और अगर कार्बन और आयोडीन के बीच का बॉन्ड बात करें तो आयनिक कैरेक्टर सबसे ज़्यादा होता है कार्बन और फ्लोरीन बॉन्ड के बीच में, फिर होता है क्लोरीन, फिर होता है ब्रोमीन, एंड एकदम लीस्ट होता है या फिर जीरो होता है आयोडीन के केस में, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस एकदम जीरो हो जाती है आयोडीन के केस में। और जिस बॉन्ड में जितना ज़्यादा आयनिक कैरेक्टर होगा उतना ही ज़्यादा उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ होती है, वो बॉन्ड उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग होता है। इसलिए कहा जाता है कि strength of C F bond is greater than C C L, C B R and C I.
समझ में आया क्या? This is known as the nature of C X bond. C X bond क्या है? पोलराइजेशन हो गया। पोलराइजेशन मतलब सी पर डेल पॉजिटिव चार्ज आ गया और जो हेलोजन है उस पर डेल निगेटिव चार्ज आ गया। यहाँ तक चीज़ें आपको क्लियर हुई? अगर क्लियर हुई तो एक टेबल भी आपको बनाया हुआ है NCERT में, आप अगर चाहें तो देख सकते हैं। C H three F, C H three C L, C H three B R and C H three I में ये बॉन्ड लेंथ और CX Bond की जो एंथैल्पी है, जो बॉन्ड स्ट्रेंथ को भी डिनोट करता है उसका, और डाइपोल मोमेंट का कंपैरिजन है। आप इस टेबल को आप चाहें तो देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा nature of CX Bond ख़त्म होता है। बहुत छोटा सा टॉपिक था, मैंने आपको काफ़ी डिटेल में बताया कि nature of actually polarisation of bond होता कैसे है। आपको पता चला कि ड्यू टू इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस जो हेलोजन से वो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन क्लाउड को, इलेक्ट्रॉन पेयर को अपनी तरफ खींचते हैं, ड्यू टू विच इनके ऊपर डेल नेगेटिव चार्ज आता है और कार्बन पे डेल पॉजिटिव चार्ज आता है। क्योंकि ओवरऑल मॉलिक्यूल को नेगेटिव होना है, सॉरी न्यूट्रल रहना है, तो अगर इस पर डेल नेगेटिव आया तो इस पर डेल पॉजिटिव आएगा, तभी ओवरऑल डेल पॉजिटिव या डेल नेगेटिव एक दूसरे को कैंसिल करके मॉलिक्यूल ओवरऑल न्यूट्रल होगा। अब जो हमारा आता है नेक्स्ट पॉइंट, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है और वो पॉइंट है method of preparation. Method of preparation का मतलब, मतलब Haloalkanes का जो है हम प्रिपरेशन करेंगे कि Haloalkanes बनते कैसे हैं। फर्स्ट पॉइंट जो है आपका गिवन है 10.4.1 फ्रॉम अल्कोहल, जिसको हम अपने अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Till that, thank you so much.